हलो गैस वेलकम बैक तो पीसी वाले यूट्यूब चैनल एंड अनफॉर्चुनेटली जो तुमने टाइटल में देखा जो तुमने थम्निल में देखा वो सच है मैं Ryzen 9 3900X एक खराब कर चुका हूँ या तोड़ चुका हूँ या कहूं उसकी पिन बेंड कर चुका हूँ अलब कि मेरे जो स्पॉंसर से हैं उन्होंने मुझे राइजन 9 3900X दिया था as a review unit and मैं इसकी टेस्टिंग कर रहा था अलग अलग चीजों से जैसे की for example thermal-based application Ryzen को कैसे affect करती है बिकास इसके अंदर दो अलग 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 चिपलेट्स हैं and वो अलग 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 जगाव पर located है and so तुमारे पास different heat spots है ठीक है sorry hot spots है तुमारी IHS में अलग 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 जगाव पर hot spots है और तुमारी cooler mounting किस तरीके से तुमारी temperatures को affect कर सकती है और फिर वो temperature तुमारी boost को कितना affect करते है मैं अलग अलग टाइप भी testing कर रहा हूँ और अगर तुम मेरी कहानी सुनना चाहते हो कि मैंने कैसे अपने CPU को तोड़ दिया तो please description में दिये गया Amazon Link से जो हो पहले एक CPU खरीदो ताकि तुम भी अपने CPU को तोड़ पाओ या फिर कुछ graphic card खरीदो या RAM खरीदो या game खरीदो या thermal paste खरीदो headphone करीदो keyboard खरीदो mouse खरीदो कुछ भी खरीदो उसे channel को support मिलेगा लेकिन उसके बाद क्या हो मैं टेस्टिंग से bore हो गया तो मैंने कहा किया मैंने system disassemble किया और CPU अपने table पर ही बिना किसी protection के ऐसे ही table पर अपने mouse हुमाना पड़ता है तो मेरे साथ अब तुम जानते हो क्या हुआ होगा मैंने game के दौरान एक intense action में एक हाथ का एक बड़ा सा swipe ऐसे किया अपने table पर and CPU के साथ मेरी कुछ RAM and कुछ और बाकी चीजें जो है वो CPU के साथ नीचे गिर गई और जब मैंने उसे उठाया तो उसमे जो है वो काफी सारी pins बेंड हो चुकी थी जिनके की दर्शन आप कर चुके हो वीडियो में दिख रहा होगा आपको काफी pins बेंड थी ये तो फिर भी जो है थोड़ी बहुत ही जो मैंने photo क्लिक करी है ये तो pin मैं थोड़ी बहुत ठीक कर चुका हूँ तब ही फोटो है वर मैंने सुचाए कि यार pin बेंड हो गई है CP का कल्याण हो चुका है तो एक बड़ ट्राय कर लेते हैं इसको फिक्स करने का तो मैंने pins को जो है वो सीधा करने के भी कोशिश करी तो मैंने सुई होती है जो तुमारी इससे सिलाई वगरा करते हो तो तुम नहीं मतलब तुमने म तो यह कुछ मेरा equipment है जो कि मैंने यूज करें इसको pins को सीधा करने के लिए हला कि मैं आपको बोलूगा कि मालो ना चाहते हुए भी तुमारे साथ कुछ ऐसा हादसा होता है जैसे तुमारी pin बेंड हो जाती है और तुम मेरी तरह निकम्मे हो और तुम अपने CPU को हाथ से ग कर दी जी हाँ यह इंक्रेडिबल चीज है बहुत ही उच्छ लेवल का मैंने महान काम किया है क्योंकि CPU की इस तरीके से pin सीधी करना कोई असान काम नहीं है और इसमें जितनी pins बेंड वी थी उसी साब से तो बहुत इंक्रेडिबल चीज हो कि मैं इसको सीधा कर पाया लेकिन अनफोर्चुनेटली जैसे कि मेरी किस्मत मुझे बताती है कि मतलब लोगों को जो है वो एक राइजन 3 नहीं मिल रहा है गेम खेलने के लिए और मैं एक राइजन 9 को गिरा चुका हूँ ठीक है तो इतनी बुरी किस्मत है मेरी ठीक है तो राइजन 9 को जो मैं तोड़ चु अब देखो एक पिन 2TL लेकिन हम जानते हैं कि AM4 socket को AMD 2020 तक यूज़ करेगा तो अब AM4 socket को AMD 2020 तक यूज़ करेगा तो मतलब कुछ ऐसी pins होंगी जो जिनका कुछ functions नहीं होगा जो ऐसे ही CPU पे लगी वी है जिनका function जो है वो शायद मेभी AMD नए socket में और अगले साल जो CPU आए वी कोर के लिए pins होती हैं बहुत सारी functions की pins होती है पर मुझे लगा कास यह जो है वो पिन निकले यह ground pin निकले या कोई non-functional pin निकले इस pin का कोई काम नहीं हो और जब मैं CPU को लगा हूँ तो यह CPU चल जाए लेकिन unfortunately मेरी किसमत इतनी खराब है कि यह वो pin जो है वो शायद में tension की कोई बात नहीं है छोटा मोटा CPU यह तो है हम तुमको दूसरा भेज देते हैं मैंने उनसे बात करी कि दूसरा भेज दो ठीक है फिर तो लेकिन उनके पास जो है वो जैसे कि तुम जानते होंगे कि Ryzen 9 की इस वक्त जो है वो stock की मारा मारी चल रही है लोगों के पास stock नह ठीक है भेज दो तो मैं एक Ryzen 9 तोड़ चुका हूँ यह 40-45000 का CPU तो उन्हों ने जो है मुझे एक Ryzen 7 और भेज दिया है 3800X तो अब मैं जो मेरी मेरी वीडियो होंगी मैं उसमें उसको यूज करूँगा और यह CPU जो है वो अगर मैं इसको ठीक कर पाता हूँ कुछ इसको एक दो बार दूसरे motherboard में ट्राय करता हूँ लगाने का थोड़ा बहुत देखते हैं कुछ होता है इस CPU का वरना मैं इसको डिलिट करने को ट्राय करूँगा और मेभी इसको शायद हम लैप करेंगे देखने के लिए कि सर्फिस कितनी इवन है एक्सपरिमेंटल परपस लेकि अगर मैं तोड़ूँगा तो फिर मुझे शायद मुझे उसके बाद राइजन 5 मिलेगा मैं ट्राय करूँगा कि उसको ना तोड़ू बट यह मैंने भी नहीं तोड़ा गाइस मेरी भी गलती नहीं है वो अपने आप गिरा नीचे मतला मेरे हाथ से गिरा बड़ मैंने जान कुछ नहीं कर सकते हैं ट्राय कर सकते हो सिधा करने का लेकिन मुश्किल है